मध्य प्रदेश के राजपाल, स्रिमान मंगुबाय पतेल, मध्य प्रदेश के मुख्य मंत्री, स्रिमान स्रिवराच्ची चवान, केंद्रिय रेल मंत्री, स्री अश्विनी वैश्णव जी, यहाँ उपस्तित, अन्य सभी महानुभाव, भाई और बहनों, आज का दिन बोपाल के लिए, मध्य प्रदेश के लिए, और पुरे देश के लिए, गौरव पुर्ण इतिहास और भवशाली भविश्य के संगम का दीन है। भारतिय रेल का भविश्य कितना आधुनिक है, कितना उज्वल है, इसका प्रतिविम भोपाल के इस भव्य रेल्वे स्टेशन में जो भी आएगा उसे दिखाई देगा। बोपाल के इस अइतिहासिक रेल्वे स्टेशन का सिर्फ काया कलप ही नहीं हुआ है, बलकि गिन्नोर गड की रानी कमला पती जी का इससे नाम जुड़ने से इसका महत्व भी और बढ़ गया है। गौर्णवाना के गवरव से आज भारतिय रेल का गवरव भी जुड़ गया है। ये भी ऐसा समय में हुआ है जब आज देश जन जातिय गवरव दिवस मना रहा है। इसके लिए मंद्रप्रदेश के सभी बहनों भाईयों को विशेश रुप से जन जातिय समाज को बहुत बहुत बधाई देता हूँ। साथियों आज यहां इस कारकम में भोपाल, रानी, कमलापती, बर्खेडा लाइन का तिहरी करां। गुना गवालियर खंड का बिजली करां, फतेहाबाज, चंदरावती, गंज, उज्जेईन और मतेला निमार खेडी खंड का बिजली करां। और उसे ब्रॉड गेज में बदलने के प्रोजेक्स का भी लोकारपन हुआ है। इन सभी सुवीदाओं के मन्ने से मद्यप्रदेश के सबसे व्यस्त रेल रूट में से एक पर दबाव कम होगा और परियतन, तिर्थाटन के अहम स्थानों की कनेक्टिविटी अधिक सशकत होगी। विशेश रुप से महाकाल की नगरी उज्जे और देश के सबसे स्वच्च शहर इंदोर इसके बीच मेमू सेवा शुरू होडे से रोजाना सफर करने वाले हजारों यात्रियों को सीधा लाब होगा। अब इंदोर वाले महाकाल के दर्शंकर समय पर लोट भी पाएंगे और जो कर्मचारी, व्यवसाही, स्रमिक साथी रोज अपड़ाउन यात्रा करते हैं, उनको भी बहुत बड़ी सुविदा होगी। बहनों और भाईयों, भारत कैसे बदल रहा है, सपने कैसे सच हो सकते हैं, ये देखना हो, तो आज इसका एक उत्तम उदारान, भारतिय रेलवे भी बन रहा है। छे साथ पहले तक जिसका भी पाला भारतिय रेल से पड़ता था, तो वो भारतिय रेल को ही कोशते हुए, हमेशा कुछ लुकुछ बोलते हुए, ज्यादा नजर आता था। स्टेशन पर भीड़भाड, गंदगी, ट्रेन के इंतजार में गंटों की टेंशन, श्टेशन पर बैटने की, खाने पिने की असुविदा, ट्रेन के भीतर भी गंदगी, सुरक्षागी भी चिंता, आपने देखा होगा लोग बैक के साथ, चेन लेकर के आते थे, ताला लगाते थे। दुरगटना का डर, यह सब कोछ, याने रेलवेब बोलते ही, सब ऐसा ही ध्यान में आता था, मन में यही एक छबी उभर करके आती थे। लेकिन, स्थिती यहां तक पहुँच गई थी, कि लोगों ने स्थित्यों के बदलने की उम्मित तक छोड़ दी थी, लोग मान लिया चला भई, ऐसे ही घुजारा करो, तब ऐसे ही चलने वाला है। लेकिन, जब देश इमानदारी से संकल्पों की सिद्धी के लिए जुड़ता है, तो सुधार आता ही आता है, परिवर्तन होता ही होता है। ये हम बीते सालों से निरंतर देख रहे हैं। साथियों, देश के सामान्य मानवी को आतुनिक अनुभव देने का जो बीड़ा हमने उठाया है। इसके लिए जो परिश्रम दिन रात किया जा रहा है, उसके परणाम अब दिखाई देने लगे हैं। कुछ महिने पहले गुजरात में गांधिनगर रेल्वे स्टेशन का नया अवतार देश और दुनिया ने देखा था। आज मध्यप्रदेश में भोपाल में रानी कमलापती रेल्वे स्टेशन के रूप में देश का पहला ISO Certified, देश का पहला PPP Model आधारित रेल्वे स्टेशन देश को समर्पित किया गया है। जो सुविधाएं कभी एरपोर्ट में मिला करती थी, वो आज रेल्वे स्टेशन में मिल रही है। आधुनिक टॉयलेट, बहतरीन खाना पिना, शॉपिंग कॉंप्लेक्स, होटेल, म्यूजियम, गेमिंग जों, होस्पिटल, मॉल, स्मार्ट पार्किंग, ऐसी हर सुविधा यहां विक्सित की जा रही है। इसमें भार्तिय रेल्वे का पहला सेंट्रल एर कॉंकॉर्स बनाया गया है। इस कॉंकॉर्स में सेंक्रो यात्री एक साथ बैठ कर ट्रेड का इंतजार कर सकते हैं। और खास बात ये भी है कि सारे प्लेटफॉर्म इस कॉंकॉर्स से जुड़े हुए है। इसलिए यात्रियों को अनावश्यक भागदोड करने की जरूत नहीं होगी। भाई और बहनों ऐसे ही इंफ्रस्ट्रक्टर की ऐसी ही सुविधाओं की देश के सामान्य टैक्स पेर को देश के मध्यम्बर को हमेशा उमिद रही है। यही टैक्स पेर का असली सम्मान है। वी आईपी कल्चर से एपी आई याने एवरी पर्शन इज इंपोर्टन्ट एपी आई की तरफ ट्रांस्परमेशन का यही मोडल है। रेलवेश स्टेशन के पूरे इको सिस्टीम को इसी प्रकार ट्रांस्परम करने के लिए आज देश के पौने दोसों से अधीक रेलवेश स्टेशनों का काया कल्प किया जा रहा है। साथियों आत्म निर्भर भारत के संक्रत के साथ आज भारत आने वाले वर्षों के लिए खुद को तयार कर रहा है। बड़े लक्षों पर काम कर रहा है। आज का भारत आधुनिक इंफ्रास्टेकर के निर्माण के लिए रिकॉर्ड इन्वेस्टमेंट तो कर ही रहा है। ये भी सुनिशित कर रहा है कि प्रोजेक्स में देरी ना हो, किसी तरह की बाधा ना आये। हाल में शुरू हुआ, PM गतिशक्ति, National Master Plan इसी संकल्प की सिध्धी में देश की मदद करेगा। इन्फ्रास्ट्रक्तर से जुड़ी सरकार की नीतियां हो, बड़े प्रोजेक्स की प्लानिंग हो, उन पर काम किया जाना हो, गतिशक्ति, National Master Plan सभी का मारदर्शन करेगा। जब हम Master Plan को आधार बना कर चलेंगे, तो देश के संसाधनों का भी सही उप्योग होगा। पी-म गतिशक्ति, National Master Plan के तहर सरकार अलग-अलग मंत्रालों को एक प्लेट्फरम पर ला रही है। अलग-अलग पोजेश की जानकारी, हार्ट डिपांट्मेंट को समय पर मिले, इसके लिए भी व्यवस्ता बनाई गई है। साथियों, रेल्वेश स्टेशन के रीडेवलप्मेंट का यह अभ्यान भी, स्रिप स्टेशन की सुवीधाओं तक सिमित नहीं है। बलकि इस तरह का निर्माण गति शक्ती नेशनल मास्टर प्रान का भी हिस्सा है। यह आजादी के अमरित काल में ऐसे इंफ्रासेक्टर के निर्माण का अभियान है, जो देश के विकास को अभूत्पुर्व गति दे सके। यह गति सक्ती मल्टी मोडल कनेक्टिविटी की है, एक होलिस्टिक इंफ्रास्टर की है, अब जैसे रानी कमलापती रेल्वे स्टेशन को एप्रोच रोड से जोडा गया है। यहां बड़ी संख्या में पार्किंग की सुविदा बनाई रही है। भोपाल मेट्रो से भी इसकी कनेक्टिविटी सुनिस्चित की जा रही है। बस मोड के साथ रेल्वे स्टेशन के एकी करन के लिए स्टेशन के दोनों तरफ से बी आर्टी एस लेन की सुविदा है। यानि ट्रावेल हो या लॉजिस्टिक सब कुछ सरल हो, सहज हो, सीमलेस हो ये प्रयास किया जा रहा है। ये सामान्य भारती के लिए, सामान्य हिंदुस्तानी के लिए ईज ओफ लिविंग सुनिस्चित करने वाला है। मुझे खुशी है कि रेल्वे के अनेकों प्रजेक्स को इसी तरह गती शक्ती नेश्टनल मास्टनल प्रांच से जोड़ा जा रहा है। साथ क्यों एक जमाना था जब रेल्वे के इंफ्रास्टेक्टर प्रजेक्स को भी ड्रॉइंग बोर्ड से जमीन पर उतर जाने में ही सालों साल लग जाते थे। मैं एक हर मैना प्रगती कारकम में रिव्यू करता हूँ कि कौन सा प्रोजेक्स कहां पहुंचा। आप हैरन हो जाएंगे मेरे सामने रेल्वे के कुछ प्रोजेक्स ऐसे आये जो 35-40 साल पहले गोशित हो चुके थे। लेकिन कांगेज पर लकिर भी नहीं मिनाई गे, 40 साल हो के। अब ख्यार ये काम भी मुझे करना पढ़ रहा है, मैं करूंगा, आपको वरोसा देता हूँ। लेकिन आज, भारतिय रेल्वे में भी जितनी अधीरता, नए प्रोजेक्स की प्लानिंग की है, उतनी ही गंभीरता उनको समय पर पुरा करने की भी है। इस्टन और बेस्टन डेडिकेटेड फ्रेट कोरिडोर, इसका एक बहुत सटिक उधारण है। देश में ट्रांस्पोर्टेशन की तश्वीर बदलने की ख्षमता रखने वाले इन इंफ्रस्टेक्टर प्रोजेक्स पर अनेक वर्षों तक तेज गती से काम नहीं हो पाया था। लेकिन बीते 6-7 सालों के दोरां ग्यारा सो किलोमेटर से अधिक रूट को पूरा किया जा चुका है। और बाकी के हिस्ते पर तेज गती से काम चल रहा है। साथियों काम की यही गती आज दूसरे प्रोजेक्स में भी दिखती हैं। बीते 7 सालों में हर वर्ष अवसतन डाई हजार किलोमेटर ट्रेक कमिशन किया गया है। जबकि उससे पहले के सालों में यह पंदरा सो किलोमेटर के आजपास ही होता था। पहले के तुलना में इन वर्षों में रेलवे ट्रेक के बिजली करण के रप्तार पांज गुना से अधिक हुई है। मद्यप्रदेश में भी रेलवे के 35 प्रोजेक्ट में से लगबक सवा ज्यारा सो किलोमेटर के प्रोजेक्ट कमिशन हो चुके हैं। साथियों, देश के मजबूत होते रेलवे इंफ्रासेक्टर का लाप किसानों को होता है, विद्यार्फियों को होता है, व्यापारियों, उद्यमियों को होता है। आज हम देखते हैं कि किस तरह किसान रेल के मजब्यम से देश के कोने कोने के किसान दूर दराज तक अपनी उपज भेज पा रहे हैं। रेलवे द्वारा इन किसानों को माल दुलाई में बहुत छुट भी दी जा रही है। इसका बहुत लाप देश के छोटे किसानों को भी हो रहा है। उन्हें नए बाजार मिले हैं। उन्हें नया सामर्थ मिला है। सात्यों भारतिय रेल सिर्फ दूरियों को कनेक करने का माध्यम नहीं हैं। बलकि ये देश की संस्कृति, देश के परियाटन, देश का तिर्धाटन को कनेक करने का भी अहम माध्यम बन रही है। आजादी के इतने दसकों बाद पहली बार भारतिय रेल के इस सामर्थ को इतने बड़े स्कर पर एक्स्प्लोर किया जा रहा है पहले रेलिवे को तूरिजम के लिए अगर उप्यो किया भी गया तो उसको एक प्रीमियम क्लब तक ही सिमित रखा गया पहली बार सामान्य मान्वी को उचीत राशी पर परियतन और तिर्थातन का दिव्य अनुभव दिया जा रहा है रामा एंड सरकीट ट्रेंड ऐसा ही एक अभीनव प्रयास है कुछ दिन पहले पहली रामायन एक्ष्प्रेस ट्रेंड देश फर में रामायन काल के दर्जनों स्थानों के दर्शन करने के लिए निकल चुकी है इस ट्रेंड की यात्रा को लेकर बहुत अधिक उत्सा देश वासियों में देखने को मिल रहा है आने वाले दिनों में देश के अलग-अलग हिस्सों से कुछ और रामायन एक्ष्प्रेस ट्रेंड भी चलने वाली है यही नहीं बिश्टा डॉम ट्रेंडों का अनुभव भी लोगों को बहुत पसंद आ रहा है भारतिय रेलिवे के इंफ्रासेक्टर, आप्रेशन और एप्रोच में हर प्रकार के व्यापक रिफॉर्म किये जा रहे है ब्रॉडगेज नेट्वर्क से मानव रही थाटकों को हटाने से गती भी सुद्री है और दुरगर्टनाव में भी बहुत कमी आई है आज सेमी हाइस्पील्ट ट्रेने रेल नेट्वर्क का हिस्सा बनती जा रही है आजादी के अमरत महोचों में आने वाले दो सालों में 75 नई बंदे भारत ट्रेने देज भर में चलाने के लिए रेलवे प्रयात रता है यानी भारतिय रेल अब अपनी पुर्यानी विरासत को आजुनिकता के रंग में ठाल रही है साथ क्यों बहतर इंफ्रास्टर्टर भारत की आकांच्छाई नहीं बलकी आवश्रक्ता है इसी सोच के साथ हमारी सरकार रेलवे समय इंफ्रास्टर्टर के हजारों पुझेश पर अबुद्पुर्वन निवेश कर रही है मुझे विश्मात है भारत का आजुनिक होता इंफ्रास्टर्टर आत्म निर्भरता के संकल्पों को और तेजी से देश के सामान्य व्यक्ति तक पहुचाएगा एक बार फिर आप सभी को आधूरिक रेलवे स्टेशन की और और साथ-साथ अनेक नई रेल सेवाओं की बहुत-पहुत बढ़ाई देता हूं रेलवे की पूरी टीम को भी इस परिवर्तन को स्विकार करने के लिए इस परिवर्तन को साकार करने के लिए रेलवे की जो पूरी टीम नए उत्सां के साथ जुटी है मैं उनका भी अभिनंदन करता हूं उनको भी बहुत-बहुत धन्यवाद देता हूं आप सबको अनेक अनेक शुपकामना हैं, बहुत बहुत धन्यवाद